दोस्तो आज हम लोग बात करेंगे कम्प्यूटर हिंदी टाइपिंग से रिलेटेट कुछ इंपॉर्टेंट बात जो कि अक्सर आप हिंदी टाइपिंग करते होंगे तो बहुत सारी परेशानी होता होगा या आपको टाइपिंग स्विट बढ़ाना होगा तो उसके लिए पहला पॉइंट क्या है कि सबसे पहले आप टाइपिंग कर रें हैं चाहे हिंधी टाइपिंग कर रहे हों चाहे इंग्श् 이번에 कर रहे हो तो सबसे पहला आपका बैठने का इन्ने आप चहयर पढ़ना बैठे ठीक है इससे क्या होगा कि आप हमेसा अग्दम सीधा बढ़ेंगे और दूसरा पॉइंट क्या है कि जब भी आप टाइटिंग कर रहे हो तो अक्सर आप देखे होंगे फिंगर आप जो है ना किस पर रखते आप चार फिंगर अपने के लिए आपना अंगुठा का ही यूज करें तीसरा पॉइंट क्या बनता है आपका टाइपिंग के समय सबसे खास बत कहा है कि आप किसी से बातचित नहीं करें कहने का मतलब करें अंगर कोई भी अगर इसे बात करता थे तो आप उसकितुन कुपर प мощ कर क्या है कि कि ऊपका नजर को जहाए नüssel आपका कीब पर होनाientes है कि कहने का मतलब एक नए वांप को देखें आप का नजर दौराना चाहिए वह आपका मैटर पर haha आप उस मैटर को लाभ्ड साइड रखें और हमेशा आपका नज़र जो है matter पर ही देखें इससे क्या होगा कि आप जो है क्या लिख रहे हैं है ना यह आपको दिमाग सी में control करना है ना यानि matter देखना है ना आपका keyboard देखना है ना आपका screen देखना है ठीक है और next point क्या है कि हमेशा is starting में आप typing कर लें उस दौरान आफ तेज़ टैपिंग ना कर हैं स्टारइंग में जब ही आप कर रहे हों तो तो करेंगा इससी क्या हूँ कि आरज़यगा आपÓ ऐसा करते कर करेंग करें जैसे आपका पॉइंट करना है तो आपको टैपिंग करना तो इसे क्या होगा कि आप टैपिंग स्पीड आपका बर जाएगा यानि सबसे पहले आप और एक बात सबसे important point क्या है कि आप जो है जो keyboard type कर रहे है keyboard का पूरा का पूरा diagram जो है आप अपने brain पर store कर लिजे करने का मतलब पूरा का पूरा diagram आप दिमाग पर store कर लिजे कि कोण सा button कहां पर है ठीक है और उस हिसाफ से क्या किजिए कि आप सबसे पहले सारे को याद कीजिए और देरे देरे टाइपिंग करने के बाद इन सब सारे rooms को follow कीजिए और इसके बाद देखिए आपका टाइपिंग इंक्रीज हो जाएगा ने आपका करो किसर देखिए याद के लेगा। चाहर काश वाद याद किस्वाने के लिए किर डने से आपका एंगपीन